हेलो फ्रेंड्स, आज हम आपको बच्चों के पजामे में miyani यानी कि आसन लगाना सिखाएंगे। आसन लगाने के बाद बच्चों के जो पिजामे होते हैं बहुत ही कंफर्टेबल हो जाते हैं, जिनके आसन कम होते हैं तो आप उन पर घर पर आसानी से आसन लगा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने pajama ले लिया है, तो ये कुछ इस तरीके से है। तो यहाँ पर मैं एक ट्रिक का इस्तेमाल करूँगी, आपको किसी भी और एक्स्ट्रा कपड़े की ज़रूरत नहीं है, इसी में से आप कपड़ा निकाल लेंगे। बहुत सारे पिजामे ऐसे होते हैं जिनमें आसन बहुत कम होता है और बच्चे खेलते कूदते हैं तो उस तरीके से नीचे से वो फट जाती हैं आसन के साइड से। तो यहाँ पर आपने देखना है, ये सिलाई है ना, इसको थोड़ा ऊपर तक आपने कट करनी है सिलाई को। तो अब हमने सलवार को कर ली है उल्टा, आप इसमें देख सकते हैं इसमें पॉकेट लगी हुई है। तो हमें क्या करना है, इसी पॉकेट में से हम आसन के लिए कपड़ा निकालेंगे। अगर पॉकेट नहीं है तो इस केस में आप अदर कपड़ा ले सकते हैं मैचिंग का। तो यहाँ पर आपको किस तरीके से काटना है, देखिए आसन। तो इस तरीके से इसे ट्रायंगल में आप इस तरीके से फोल्ड करेंगे, एक ही पॉकेट कट करके आपका आसन तैयार हो जाएगा। तो सबसे पहले इसकी जो चौड़ाई है वो देख लेते हैं हमें, हमें कितना चाहिए। तो यहाँ पर मैं इसे लगभग तीन इंच ले रही हूँ। सिलाई करने के बाद ये दो इंच तैयार रहेगा। तो इस तरीके से इसे फोल्ड किया और निशान लगा लिया इस तरीके से। आपको ये तिरछे में ही कट करना है, इसका ध्यान दीजिएगा कि ट्रायंगल बनाना है। और इसकी लंबाई ले लेते हैं। लंबाई यहाँ पर मैं लगभग ले रही हूँ साढ़े तीन इंच के करीब। तो इस तरीके से यहाँ पर मैंने लंबाई भी ले ली है और इसको इस तरीके से आप मिला लूँगी तिरछा, देखिए इस तरीके से। तो यहाँ पर हमें आसन के लिए कपड़ा आसानी से मिल गया, कोई दूसरे कपड़े का भी हमें जॉइंट नहीं लगाना पड़ेगा, सेम कपड़े का मिल गया है। पिन लगाते हैं और सेम मार्किंग पर हम इसकी कटिंग कर लेंगे। तो आराम से कट करना है इसे आपने, क्योंकि यहाँ पर मोटा कपड़ा रहता है ना, तो इसलिए आसन हमने यहाँ पर कट कर लिया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पॉकेट को अच्छे से हम सेप देंगे। इस पर फिर भी आपको छोटे से पॉकेट मिल जाएगी, एक्स्ट्रा कपड़ा कटिंग करना है और छोटी सी पॉकेट यहाँ पर फिर भी आपकी बन जाएगी। इसको हम अच्छे से सिल देंगे। तो यहाँ पर टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। तो देखिए मैंने इसको फिनिशिंग के साथ इस पॉकेट को यहाँ पर इस तरीके से सिल दिया है फोल्ड करते हुए। अब जो यहाँ पर हमने आसन के लिए कपड़ा कट करा था कुछ इस तरीके से हो जाएगा खोलते हुए देखिए। तो अब हमें यहाँ पर क्या करना है, थोड़ा सा इसको छांटना है, यहाँ पर से थोड़ा सा हम इसे बराबर कर लेंगे। तो इस तरीके से फोल्ड किया और यहाँ पर इस तरीके से हम देखिए कट कर लेंगे तो हमारा ये आसन तैयार हो जाएगा। तो ये कुछ इस तरीके से लग रहा है। तो आपको यहाँ पर इसके टू पीस मिलेंगे। अब आपको यहाँ पर देखना है कि आसन से ऊपर की साइड यहाँ पर तक आप खोलेंगे दोनों साइड से।
तो पिन की मदद से आप इसे खोल लीजिए।
तो यहाँ पर हमने कपड़े को खोल लिया है। तो अब हम आपने ये निशान लगाना है कि यहीं से आप अपना आसन जोड़ेंगे। तो आसन के लिए हमने यहाँ पर फैब्रिक ले लिया है। इसको हम, ये हमारी सुलटी साइड है और ये आगे से उल्टी साइड है। तो सुलटी साइड को हमने अंदर की साइड रखना है और इस तरीके से जो हमारा नीचे को ज़्यादा पार्ट है ना उसको इस तरीके से रखना है और जो तिरछा है उसको इस तरीके से जॉइन करना है। तो गोलाई वाला पार्ट आपको नीचे रखना है। थोड़ा सा इसे और फिनिशिंग के साथ रखेंगे। यहाँ पर पिन लगा लेंगे और इसे सिक्योर कर लेंगे। इस पर यहाँ पे हम सिलाई करेंगे। ध्यान देना है कि दोनों फैब्रिक को आप साथ में पकड़ें और इस तरीके से आप स्टिचिंग करते हुए लाएं ऊपर की साइड को और ऊपर तक इसको स्टिच करें। धागे को कट करें। उसके बाद अब आपने ध्यान देना है। तो आप क्या करना है, आपने यहाँ पर ध्यान से देखिएगा। आपको इस तरीके से दूसरी साइड से भी आप इसे जॉइंट करना है, देखिएगा। तो यहाँ से आपको क्लियर दिखेगा ये।
तो आपको इस तरीके से इसे जॉइंट करना है। तो यहाँ पर भी आप इसे पिन से सिक्योर कर लीजिए। तो दोनों आगे के पार्ट में ही लगे हैं ये देखिए। तो उस तरीके से अब आपको यहाँ पर इसे इस तरीके से रखना है और ऊपर से थोड़ा ऊपर से ही आप सिलाई करोगे इस पर, ताकि ये जो जोड़ है ना वो दिखे ना। और दोनों कपड़े को बराबर से पकड़ते हुए स्टिचिंग करेंगे। तो इस तरीके से ले जाते हुए आपने नीचे तक सिलाई कंप्लीट करनी है। तो अब यहाँ पर आपको मैं खोल के दिखा देती हूँ कि ये कुछ तरीके से लग रहा है। तो ये इस तरीके से लगा है। सेम इसी तरीके से इसी प्रोसेस से आपको दूसरे वाला
आसन यानी कि miyani को जॉइंट करना है। तो इस तरीके से देखिए जो तीखा वाला भाग है हमारा वो ऊपर को रहेगा। तो इसे कंप्लीट करते हुए दूसरी साइड से भी हमें कंप्लीट करना है, इसे खोलना है और दूसरे साइड से भी इसी तरीके से जॉइन करते हुए हमने इसे स्टिचिंग करना है। तो यहाँ पर आप फिर से देख सकते हैं कि किस तरीके से आपको इसे पकड़ना है। कुछ इस तरीके से पकड़ना है और इस पर स्टिचिंग करनी है। इसे पलटेंगे इस तरीके से, सीधा करते हुए सेम स्टिचिंग हम इस पर देंगे। तो अब इसे हम खोल लेते हैं। खोल करके आपको इसे हम दिखाते हैं। तो देखिए कुछ इस तरीके से आसन हमारा लग चुका है, हमारी miyani लग चुकी है। अब हमने इसे सीधा करना है और इस पर स्टिचिंग करनी है। तो यहाँ पर मैं मार्किंग कर देती हूँ, इसी के अकॉर्डिंग हमने इस पर स्टिचिंग करनी है।
तो इस तरीके से आप अपने बच्चों के पुराने पिज़ामों को यूज कर सकते हैं, जिसके आसन कम हो गए हैं उसका यूज कर सकते हैं। तो यहाँ से टाँकी मारते हुए हम स्टिचिंग करेंगे और हमेशा आपको ध्यान रखना है कि सिलाई आपको डबल ही लगानी है। डबल सिलाई लगाने से मजबूत रहता है कपड़ा हमारा। इसको अच्छे से सेट करें और इस पर स्टिचिंग करें। उम्मीद करूंगी कि फ्रेंड्स ये वीडियो आपके लिए यूज़फुल रही होगी। अगर यूज़फुल रही होगी तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। अब यहाँ पर हम डबल सिलाई इसी तरीके से मशीन को घुमाते हुए कर रहे हैं।
तो फ्रेंड्स हमारा आसन लग चुका है, हम इसे आपको पलट के दिखाते हैं सुलटा करके।
ओरेब में हमें इसीलिए काटना पड़ता है आसन ताकि ये थोड़ा स्ट्रेचेबल रहे कपड़ा, जल्दी से फटे ना, इसीलिए ओरेब में इसकी कटिंग होती है। तो हमारा आसन लग चुका है। अगर वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। तो हमारा यहाँ पर आसन लगभग दो इंच यानी कि चार इंच लूजिंग हो चुका है। Thank you for watching. मिलते हैं नेक्स्ट।